तो आज हम समझने वाले हैं acceleration due to gravity को। उसका फॉर्मूला हम देखेंगे कैसे आता है और उसकी वैल्यू हम कैलकुलेट करेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं acceleration due to gravity होता क्या है। जो gravity की वजह से acceleration होता है उसे हम कहते हैं acceleration due to gravity. तो अगर आपको acceleration होता क्या है ये मालूम नहीं है और gravity वाले वीडियो आपने देखा नहीं है तो उन दोनों की लिंक यहाँ पे ऊपर में दे रहा हूँ, उसे जाकर आप पहले देखिएगा। तो acceleration due to gravity को हम जी से डिनोट करते हैं, स्मॉल जी से, और उसका एसआई यूनिट होता है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो ये acceleration का ही एसआई यूनिट है। तो अब देखते हैं इसका एक एग्जाम्पल। तो आप अर्थ पर खड़े हो और आपके हाथ में एक बॉल है, आकाश की तरफ बॉल फेंकने वाले हो तो होता क्या है? तो शुरुआत में उसकी स्पीड ज़्यादा होती है, जैसे जैसे ऊपर जाता है वैसे वैसे उसकी स्पीड या वेलोसिटी थोड़ी थोड़ी कम होती जाती है और एक पॉइंट ऐसा आता है कि वो रुक जाता है। उसके बाद क्या होता है, वो फिर से नीचे आने लगता है और उसकी वेलोसिटी बढ़ जाती है और वो ज़मीन की तरफ आता है और ज़मीन पर गिर जाता है। तो ऐसा होता क्यों है, इसे समझते हैं। ये होता है acceleration due to gravity की वजह से, मतलब gravity की वजह से होने वाला acceleration की वजह से। तो अर्थ हर चीज़ को अपनी तरफ खींचने की कोशिश करती है। तो इस फोर्स को हम कैलकुलेट करेंगे। तो acceleration कितना होता है इस फोर्स की वजह से, इसे हम कैलकुलेट करेंगे। तो फोर्स के हमारे पास दो फॉर्मूले हैं, एक न्यूटन्स लॉ ऑफ gravitation का और एक नॉर्मल फोर्स का फॉर्मूला। तो न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटेशनल का क्या फॉर्मूला है? Universal gravitational constant into earth का मास और एम टू हम बोल सकते हैं कि उस बॉल का मास है, और नीचे अर्थ का जो रेडियस रहेगा उसका स्क्वायर हम लेने वाले हैं। जो दूसरा फॉर्मूला रहता है फोर्स का वो होता है मास इनटू acceleration वाला। तो यहाँ पे एम टू हम बोल सकते हैं बॉल का जो मास है वो है। यहाँ पे हम acceleration की जगह acceleration due to gravity डालेंगे। तो ये दोनों भी फॉर्मूले फोर्स के ही है, तो हम इन दोनों को इक्वेट कर सकते हैं। तो इन दोनों का हमने इक्वेट कर दिया। तो यहाँ पे एम टू एम टू हम कैंसिल कर देंगे। इस साइड पे बचा है acceleration due to gravity. तो acceleration due to gravity क्या आ जाएगा, यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट इनटू जो मास रहेगा अर्थ का अपॉन जो रेडियस ऑफ अर्थ है उसका स्क्वायर। तो अब इसे कैलकुलेट करते हैं, देखते हैं वैल्यू क्या है। तो हमें जो लगेगा वो है मास ऑफ अर्थ, वो रहता है six into ten raise to twenty four K G और ग्रेविटेशनल कांस्टेंट उसकी वैल्यू है six point six seven into ten raise to minus eleven newton metre square पर के जी स्क्वायर और रेडियस ऑफ अर्थ है six point four into ten raise to six metres. तो हमारा फॉर्मूला क्या है, G is equal to universal gravitational constant into mass of earth upon radius of earth square.
तो ये सभी वैल्यू हम फॉर्मूला पुट करेंगे तो हमें आंसर मिलेगा 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो अर्थ की ग्रेविटेशनल फील्ड की वजह से या फोर्स की वजह से ये एक्सेलरेशन होता है वस्तुओं में। तो अब देखते हैं एक लास्ट एग्जाम्पल। तो हमारे पास एक आयरन बॉल है बड़ी, एक छोटे आयरन बॉल है और एक पेपर है। तो इन तीनों को हम एक साथ छोड़ने वाले अर्थ की तरफ। तो आपको क्या लगता है इन तीनों के ऊपर जो acceleration due to gravity है वो सेम वर्क करेगी क्या? तो इसका आंसर है हाँ। तो ये तीनों भी एक साथ अर्थ के सरफेस पर आने चाहिए, लेकिन एक्चुअल में ऐसा होता है क्या? नहीं। क्यों? क्योंकि जो अर्थ का एटमॉस्फेयर है वो पेपर को ज़्यादा रेजिस्टेंस देगा, तो पेपर लेट पहुंचेगी। लेकिन अगर आप ये एक्सपेरिमेंट बिना एटमॉस्फेयर के वैक्यूम में कंडक्ट करोगे तो ये तीनों भी चीज़ें एक साथ ज़मीन पर आएगी। दोस्तों ये था छोटा सा video acceleration due to gravity के ऊपर। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम की लिंक है, जाके फॉलो कीजिए। बीच में जो लोगो दिख रहा है उसे दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ये दोनों वीडियो भी देखना ना भूलिएगा। धन्यवाद दोस्तों।